हमने फ़र्स्ट वीडियो में ये लेसन का पूरा एक्सप्लेनेशन देखा, राइट? तो चलो अब हम सॉल्व करेंगे exercise A on page number 44। Question पहले पहले क्या है? Fill in the blanks with the verbs is, am and are. अभी हमने देखा है कि इज का यूज कहाँ होता है, एम का यूज कहाँ होता है और आर का यूज कहाँ होता है, राइट? तो चलो अब हम क्विकली एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं। आपको याद है ना इज का यूज कहाँ होता है? जहाँ पे ही, she, it या फिर कोई सिंगुलर नाउन हो या फिर एवरीबॉडी, नोबडी, इस तरीके से कोई भी सेंटेंस हो तो उसके साथ यूज होता है is, राइट? आर का यूज कहाँ होता है? आर का यूज होता है यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ एंड कोई भी प्लूरल वाला नाउन हो, प्लूरल नाउन है तो उसके साथ होगा आर का यूज। एंड एम का यूज कहाँ होगा? एम का यूज होगा सिर्फ आई के साथ, राइट? तो अब हम आई एक्सरसाइज सॉल्व में सॉल्व करने में आसानी रहेगी ना? यस, चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। Mumbai dash the business centre of India. अभी मुंबई एक सिंगुलर नाउन है, ये मुंबई क्या है हमारा? प्रॉपर नाउन है, राइट? और वो सिंगुलर है, तो इसलिए क्या आएगा? Mumbai is the business centre of India, right? Next we, we के साथ क्या आता है? Are. We dash the students of happy school. We are the students of happy school. You के साथ क्या आता है? यू के साथ भी आर आता है। You dash drinking orange juice. You are drinking orange juice, right? Next he, he dash a naughty boy. He के साथ क्या यूज होता है? ही के साथ यूज होता है is. He is a naughty boy, ठीक है। I dash writing my notebook. अभी देखो आई के साथ क्या यूज होता है? आई के साथ ऑलवेज एम आएगा। I am writing in my notebook. The boys dash playing football. अभी देखो अगर यहाँ पे अ बॉय होता तो वो सिंगुलर नाउन था, लेकिन यहाँ पे बॉयज है यानी वो प्लूरल नाउन में है, तो प्लूरल नाउन के साथ क्या आता है? आर, राइट? तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पे? The boys are playing football. Okay, समझ में आया ना आपको कि Is का यूज़ कहाँ करना है, आर का यूज़ कहाँ करना है और am का यूज़ कहाँ करना है, राइट? Very good.